दोस्तों, अंगूर का पौधा जो है बहुत ही आसानी से जो है आप भी घर में उगा सकते हैं। तो इसके लिए जैसे ही जो मुनक्का आते हैं मार्केट में, तो उनसे जो है जो अच्छे से बीज हैं, जो स्वस्थ हैं, तो उनको आप उनसे आप नया पौधा तैयार कर सकते हैं। और उसके बाद जो है तो जो सीड वाले अंगूर आते हैं उनके बीज भी आप सुखा करके उसके उससे भी आप पौधा तैयार कर सकते हैं। तो इसको किस तरह से गमले में लगा सकते हैं, तो इसके लिए हमने लिया है इसमें पचास परसेंट जो है गोबर की सड़ी हुई खाद और पचास परसेंट जो गार्डन की नॉर्मल मिट्टी है वो ली है। और आप चाहें तो इसमें पचास परसेंट नॉर्मल गार्डन की मिट्टी और तीस परसेंट गोबर की खाद और बीस परसेंट जो है इसमें रेत मिला करके इसका मिक्सर तैयार करके तो गमले में इसको लगा सकते हैं। तो इसके लिए जो है तो गमला जैसा है, ये छोटा सा गमला है अभी, तो जब भी आप लगाते हैं तो अंगूर की बेल के लिए जो है बहुत छोटा बहुत बड़ा गमला चाहिए। तो इसमें बीस पच्चीस इंच का कम से कम गमला ज़रूर होना चाहिए। तो ये छोटे इसकी जड़ें जो है बहुत फैलती हैं और उसके बाद ये अभी कुछ समय के लिए जो है तो छोटे पौधे हैं, तो ये छः सात आठ महीने इसमें चल जाएंगे ये पौधे। तो उसके बाद जो है तो कहीं दूसरी जगह इसको रिपोर्ट करेंगे बड़े गमले में। तो इसको अभी इसमें किस तरह से लगाते हैं, तो इसको लगाने के लिए जो है तो नीचे ड्रेनेज होल ज़रूर होने चाहिए। जो गमले के नीचे जो छेद होते हैं पानी निकलने के लिए, तो वो ज़रूर होने चाहिए और उसको बंद नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से जो है तो इसमें आप चाहें तो पत्थर वत्थर इसमें डाल सकते हैं नीचे, जिससे कि मिट्टी से जो इसके छेद हैं वो बंद ना हो। और इसमें जब आप पानी डालेंगे तो जो एक्स्ट्रा पानी है तो इन छेदों के माध्यम से जो है बाहर जा सके और जो है इसकी जो है रूट जो है ख़राब ना हो और पौधा जो है मरने से बच जाए। तो इसलिए इस इन छेदों को बनाया जाता है। तो इसको पहले पूरा मिक्स करके अच्छे से मिला लेंगे। और आप चाहें तो इसमें दीमक की समस्या अगर आपके यहाँ है तो इसके लिए जो है तो हल्की सी इसमें हींग भी मिला सकते हैं, जो किचन में हींग होती है। और आप चाहें तो दालचीनी के जो टुकड़े होते हैं उनको पीस करके भी इसमें मिला सकते हैं। और आप चाहें तो नीम के पत्ते भी इसमें पील पीस करके मिला सकते हैं। तो हल्दी भी एक बहुत ही अच्छा इसमें काम करता है दीपक दीमक के लिए, तो इसमें दीमक नहीं लगती है। तो इस तरह से जो है ये हमने नीचे लगा दिया है पत्थर वत्थर। उसके बाद जो है तो इसमें मिट्टी से इसको हम पूरा भरेंगे इसको। तो इसको इस तरह से मिक्सर जो है ये बना हुआ, तो इसको पूरा अच्छे से भर लेंगे। तो ये हमने भर लिया है, इस तरह से हम इसको भर लेंगे। तो अंगूर के पौधे जो है कटिंग से भी उग जाते हैं और आप चाहें तो सीड से भी उगा सकते हैं, लेकिन कटिंग से जो है जल्दी फल आ जाते हैं। सीड के द्वारा उगाए हुए पौधे थोड़े समय, कुछ समय ज़्यादा लेते हैं। तो इसमें जो है इस तरह से हमने इसको लगा दिया पौधे को, और लगाने के बाद बहुत ही अच्छे से इसको दबा देना है। इसमें जो है एयर नहीं रहनी चाहिए, तो इसको अच्छे से दबा करके दोनों तरफ से इसकी जड़ें अच्छे से दब जानी चाहिए। तो इसको दबाने के बाद जो है इसमें एक बार बहुत ही अच्छे से इसमें पानी देना, पूरा भर करके इसमें पानी देना है।
इनको अच्छे से दबाना है। और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करने के साथ बगल में जो बेल आइकन उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि इसी तरह की वीडियो का जो नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। तो अंगूर की बेल को जो है पूरे दिन की जो है धूप पसंद होती है, तो इसको जो है सात आठ घंटे की जहाँ पर धूप आती है वहीं पर आप इसको लगाएं। तो इसको लगाने के बाद जो है अच्छे से पानी इसमें देना है। उसके बाद लगाने के बाद इसको छायादार स्थान पर एक हफ्ते के लिए रखना है, डायरेक्ट धूप में नहीं रखना है। जब भी को आप रिपोर्ट करते हैं कोई भी पौधा तो उसे डायरेक्ट धूप में न रख करके कुछ दिन के लिए छाया में रखें, तो उसके बाद आप धूप में रख सकते हैं। और इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं देना है, तो इसमें पूरा कीचड़ नहीं होना चाहिए और जो है इसमें नमी बनी रहे, इतना पानी ज़रूर होना चाहिए अंगूर के पौधों के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।